हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग हांजी बेटे इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं उन सारे स्टूडेंट्स को बहुत बहुत शुपकामनाय देना चाहता हूं जिन बच्चों ने अभी रिसेंटली अपना सीए फांडेशन का एक्जाम क्रेक किया और उन्होंने इं मतलब सीए इंटरमीडियेट में आपने अपने कदम रख दिये हैं और जैसी बच्चों ने फांडेशन क्लियर करके इंटर में अपने प्यार रखे उनको फेस करना पड़ गया बहुत बड़ा कन्फियूजन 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 क्यों बच्चे यूट्यूब खो जब से फांडेशन का रिजल्ट आया है मेरे पास सीए फांडेशन के जो स्टुडेंट्स हैं कम से कम 300 से साड़े 300 मेरे को परस्टनल विंडो पर मैसेज आ चुके बाड़ आई हुई है जिंदल सर हमारी क्या गलती है हमने फांडेशन क्लियर कर ली हमारा नवेंबर 23 में ए जाय मैं कोई बच्चा कहा रहा है मैं एक ग्रूप देना चाहता हूं कोई कहता है मैं दो ग्रूप देना चाहता हूं सर हमारा क्या कसूर है बताओ और बच्चे ने तो मुझे लंबा चुड़ा मैसेज लिख के बच्चे न अपनी प्रॉब्लम शेर की और जैनून लगी कहीं यूट्यूब से देखा कि निवेंबर 23 के लिए निव स्कीम आएगी मैंने पढ़ाई शुरू नहीं करी मैं वेट कर रहा हूं और जिन्दसा मेरे मन में यह थोट्स आ रहे हैं कि अगर निवेंबर 23 के लिए निव कोर्स नहीं आया तो मेरे पास तो अल्रड़ी टाइ कि अगर अपने ओल्ड स्कीम के अंदर अपनी त्यारी शुरू कर ली और महीने दो मेने बार निव कोर्स आगया तो जो हमने पढ़ा वह बेकार हो जाएगा हम तो यह confusion में है कि old में पढ़ें new में पढ़ें क्या करें सर कुछ तो mark दर्शन करो तो मैं उस चीज के लिए ये वीडियो शूट कर रहा हूँ बेटे मेरा इस वीडियो को शूट करने का कोई भी परपस नहीं है कि आप इसको like करें, subscribe करें, ये करें वो करें, मैं आपके लिए बना रहा हूँ वीडियो, जितने बच्चे देख पाएंगे, हो सकता उनको इस चीज का फाइदा पहुंचे मेरा और कोई मकसद नहीं, आप बच्चों को बता है, मैं YouTube पे अक्टिव हुई नहीं मैं YouTube के उपर वीडियो बनाता ही नहीं, मैं तो सुबा-शाम रिकॉर्डिंग और दिन में डाउट्स, यही मेरा दिन का पैटर्न है, मेरे पास बेटे इन वीडियो के लिए टाइम होता नहीं, यह तो बच्चे ने मुझे इतना मजबूर कर दिया, कि नहीं मैं चर्चा करूँगा प्रपोजड स्लेवस पे, जो आपका इंटरमेडियोट में आ रहा है, अकाउंट्स का, और एक इसका कंपैरिजन कराऊंगा, जो हमारा एक्जिस्टिंग स्लेवस है, निउ कोर्स में, अकाउंट्स में क्या-क्या है, और हमारे एक्जिस्टिंग कोर्स में, जो चल रहा है भी, जिसको ओल्ड बोलते हैं लोग, अभी गया नहीं है, फिर भी ओल्ड बोलना शुरू कर दिये, उसमें क्या-क्या है, दोनों में कंपैरिजन कराऊंगा, निउ स्कीम में और ओल्ड स्कीम में, इंसिट्यूट की एक्सपेक्टेशन में क्या चेंज आया, और आपको इनकी क्लासी कैसे लेनी चाहिए, बढ़ाई कब शुरू करनी चाहिए, वो सारी बात बताऊंगा, पता मैं आपको कर रखी होगी, वो fruitful रहेगे आपके लिए, आपको टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, आपको वेट नहीं करना चाहिए, आपको पढ़ाई शुरू कर देनी चाहिए, और अगर निउ कोर्स आता है तो देख लेंगे, एक्जिस्टिंग में पढ़ाई तो शुरू करो, टा मेरे को पता है इस बात का, कि निवेंबर 23 में आने के चांसी बहुत कम है, पर मैं ये बात बोलूगा नहीं आप से, मैं करन्ट सिचुएशन के साफ से बात करता हूँ कि जो बच्चा फेस कर रहा है, मेरी बात समझ रहे हैं, तो मैं जिस कंडिशन में आप हैं, मैं उसी कोर्स है, ये तुफान है, निवेंबर 23 में अगर एक्जिस्टिंग कोर्स रहे तो बढ़िया, और अगर ये नया सलेवस लागू हो गया, निवेंबर 23 में तो ये तुफान है, उसका रीजन सिर्फ ये है, कि जिसको कभी मजाग समझा जाता था, आज, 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 आ मैं बता क्या बूलने वाला हूं, आपका जो निव कोर्स है, उसमें जो अकाउंटिंग स्टेंडर्स हैं, वो 65 मार्क्स के पेपर में पूछे जाएंगे, इनोंने नए सलेवस में गिंती के चारियां पांच चैप्टर रखें, बाकि सारे एस हैं, अकाउंटिंग स्टेंड और एक अकाउंटिंग स्टेंडर्स ये दो एस हैं, जो पर्मनेंटली काफी पहले डिलीट हो चुके हैं, विड्रो हो चुके हैं, तो आप यह मान के चलिए, अगर दो स्टेंडर्स अभी लागू नहीं है, तो 29, एक से 29, तो टोटल 27 स्टेंडर्स बचते हैं, मुझे एक को समझाया है कि कपिल, यह अकाउंटिंग स्टेंडर्स है, 27 अकांउंटिंग स्टेंडर्स का मतलब समझते हो, यह 27 चैप्टर्स है, और मैं निू कोर्स की रिकॉर्डिंग स्टाट कर चुका हूं, AS 20 पे 6 लेक्टेर है, AS 19 पे 7 लेक्टेर हैं, होल्डिंग पे 11 है मिलागॉमल का मिशन पे 17 लेक्चर एक एक अकाउंटिंग स्टैंडेड पे 55-56 लेक्चर लगत ऐं और कुछ अकाउंटिंग स्टैंडेड इस में 22 33 लेक्चर लग रहें है तो यह ऑसान कहां सही हो गया यह 27 अकाउंटिंग स्टैंडर्स नहीं है आपके, यह 27 चैप्टर है, 27 चैप्टर, और मैं इसे तुफान इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्स का स्लेवर्स, CA final old course में हुआ करता था, वो उठा के इन्टर में डाल दिया, सारे का सारा, और जिस बच्चे के अकाउंटिंग स्टैंडर्स अच्छे हैं, वो final में INDAS सीख पाएगा, जिस बच्चे का अकाउंटिंग स्टैंडर्स का बेस कमज़ोर है, वो इस पे INDAS की बिल्डिंग कैसी खड़े करेगा, आप बताओ, यानि इन्होंने साफ कर दिया है कि इन्टर में AS पढ़के आओ, AS किन कंपनीज पे लगते हैं, INDAS किन कंपनीज पे लगते हैं, वो जब हम लेक्चर शुरू करेंगे, तो उसमें complete road map है, मेरी बात समझ रहे हैं, इन्टर के बच्चों को INDAS पढ़ाएं भी नहीं जा सकते, क्योंकि वो complex हैं, complicated है, उसके लिए बच्चे का training में जाना बड़ा जरूरी है, ने तो INDAS उसको समझ में नहीं आ सकते, लेकिन accounting standard आगे जाके एक foundation, एक नीव का काम करता है final में, तो आपने इंटर पास नहीं करना सिरफ, इंटर को knowledge के साथ पास करके final में जाना पड़ेगा, और अगर कहीं गलती से बिना knowledge के पास हो गए ना, final में फस जाओ गया आप, मैं ये बात पहले नहीं कहता था, आप कह रहा हूं, जो syllabus में देख रहा हूं, अब आप कह रहे होंगे sir, AS तो पहले भी थे syllabus में थे, लेकिन सारे नहीं थे, नहींने AS पता कौन से एड हो है, AS 15 हो गया, ये existing course में नहीं है, कौन से है ये, retirement benefits पे, 23 हो गया, accounting for associates पे, 27 हो गया, joint ventures पे, 28 हो गया, impairment of assets पे, ये वो accounting standards है, जो नए एड हो है, जो पहले कभी, इंटर में कभी आए ही नहीं, इंटर में कभी नहीं आए, और जो इंटर में existing course है हमारा, accounting standards का, उसमें तो 20 नंबर का एक question आता है, पहले वाला question, अब इसकी वेटे जोगी है, 65 marks की, 55 to 65, सारा paper तो ये इसमें से आना है, तो accounting standards को study करने की अपरोच बदल नहीं पड़ेगी, और मैं यहाँ पे सिर्फ एक advice बच्चो को दे रहा हूं, सिर्फ एक, single advice, कहीं से भी पढ़ो, जहां से आपके friend का अच्छा feedback आपको मिलता है, जहां पे आपको satisfaction मिलती है, जहां मजा आए वहाँ पढ़ो, कोई दिक्कत वाल बात नहीं, लेकिन पढ़ना उस teacher से जो CA final को अलड़ी पढ़ा रहा हो, यह course जो आपके screen पे लगा हूँ, मैं अभी आपको चेक कराता हूँ, यह जो course आपके screen पे लगा हूँ है, यह वो teacher नहीं पढ़ा पाएंगे, जो foundation इंटर को डिल करते हैं, क्योंकि retirement benefits, associate, joint venture, impairment, यह व accounting standards हैं, जो सिरफ एक final level के vision का teacher ही पढ़ा सकता आपको, आप कहीं से भी पढ़ें, लेकिन बस इतनी बात की धान रखें, कि वो teacher CA final level को पढ़ाता हो, क्योंकि final को पढ़ाने वाले teacher का vision उसके साथ रहता है, उसका knowledge का जो portfolio होता है, वो एक step ahead होता है, वो दो question extra कराएगा, दो concept अच्छे बताएगा, पेपर में कुछ भी आ जाएगा, और मैं देख पा रहा हूँ, कि अगर सारे के सारे AS आपके syllabus में आ रहे हैं, तो CA final old course के question आपके paper में आएगे, accounting standard के question CA final के course में से डालेंगे, मैं आपको आज बता रहा हूँ, ये बात मेरी याद रखना, जब आने श का, तो एक तो बेटे, इन्होंने एक से लेके 29 तक, दो छोड़ दिये, तो टोटल 27 accounting standard आपके syllabus में डाल दिये, पहले इतने नहीं थे, ये चार standard तो इन्होंने नहीं डाल दिये, अपने आप में ख़तर ना गई है, एक और बात, अगर मैं chapters की बात करूं, ये दो लाइन अगर मैं chapters की बात करूं, तो गिंती के 5 chapter आपको पढ़ने हैं, बस, पहला, company final account, जिसमें company की balance sheet P&L बनाना सिखेंगे with notes to accounts, और वो schedule 3 की guidance में बनेगा, number 2, cash flow statement, cash flow statement वैसे भी accounting standard 3 के हिसाब से बनती है, वो AS में cover हो गया, वो AS भी है, और chapter भी है, तीसरा, आपका branch accounts, including foreign branches, और foreign branch में AS 11 का involvement रहेगा, और एक आपका है amalgamation, जिसको reconstruction of companies बोल देते हैं, अब reconstruction में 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 को syllabus खोल के देखना पड़ेगा, कि amalgamation internal reconstruction दोनों है, यह सिरफ amalgamation ही डाला है इनोंने, दोनों भी हो सकते हैं, यह study mat तो खोल, जब study mat आएगा तब देखेंगे, और एक है buyback of shares, company final account प्लस cash flow, दो तो यह हो गए, amalgamation, amalgamation, इसमें internal reconstruction है यह study mat से पता लगेगा, buyback of shares, और branch accounts, यह 5 chapter है और बाकि सारे का सारा accounting standard, मैंने कभिल सर को फोन करके बोला, मैं का यार आपने यह क्यू बोला, कि बीकॉम का बच्चा भी कर लेगा, मैं का आप accounting standard को हलके मतलो, मैं जब से पढ़ारा इस फिल्ड में आया हूं, मैं 2002 से पढ़ा रहा हूं, मैं पहले बैच से accounting standards के ओपर बोल रहा हूं, लोग हस्ते है मेरे उपर, मेरे उपर हसते हैं, शुरू से हसते हैं को आज की बात होड़ना है, कि जिंदल सर उल्टी सी बात बहकी बहकी सी बाते करते हैं, लेकिन मैं आपने आज भी जो बच्चे पढ़ रहे हैं, आप उनसे पूछ सकते हैं, कि जिंदल सर accounting standards में जब पढ़ाते हैं, तो में काम आएगा, जब अच्छी एगा तरी training लग जाएगी, तब मेरे को दुआ दे दियो, लेकिन मैंने कभी भी accounting standards की knowledge में compromise नहीं किया, ना मैं करूँगा, और आज तो ICI ने मन खुश कर दिया, सर, 65% paper AS में से आएगा, आप दिल खोल के पढ़ाने को मिलेगा, मैं आपको बता रहो, अब कोई बच्चा यह नहीं कहेगा, कि सर, यह मत पढ़ा हो, वो मत पढ़ा हो, ज्यादा पढ़ा रहे हो, यह हमरे लिए relevant नहीं है, वो relevant नहीं है, यह message आते हैं मेरे को तो, अब पढ़ना पढ़ेगा knowledge के लिए, मेरी बात समझ रहे हैं, अच्छा, और यह जो यह आप देख रहे हैं, यह पेपर आपका, अगर हम देखें, 30 और 35 और 65, यह तो हैं topics, और यह हैं AS, AS की वेटे 65 और topics की वेटे 35, यह combination इन्होंने बनाया है, और अगर मैं आपको comparison कराऊं, कि इनकी requirement क्या है, analysis and application का मतलब है A&A, और यह 85 तो 100%, यह skill की demand है, CA Inter के बच्चे से मांग रहे हैं, कि आप analysis और application में 100% skill के साथ आना, आपको accounting standard में case study देंगे, उस case study को analyze करके आना, इसका answer क्या होगा, यह देखो, आप मैं क्या बोलना चाहता हूँ, इसमें level 1 और 2 दोनों चाहिए, इसमें level 1, level 2 दोनों चाहिए, skill level, skill level का मतलब है, आपको theory भी आनी चाहिए, और इसका application भी आना चाहिए, यह जो level 2 डाला है, उन्होंने यह खतरनाव बात है, इसके लिए कह रहूँ हूँ, अच्छा जी, यह आपका syllabus है, देखने में लग रहा कुछ है नहीं, मैं record कर रहा हूँ अभी, new course के लिए, मैं recording चालू कर चुका हूँ, मुझे पता है कि syllabus के number of lecture कहां तक जाएंगे, बेटे 27 accounting standards का मलब 27 chapter है, और 5 chapter मेरे कोई 32 chapter हो गया आपके, और इनको करना ही था यह, क्योंकि पहले accounts दो जगा था, group 1 में था, group 2 में था, अब दो papers को mix करके एक बनाया है, तो इनको चुनाव करना पड़ा कि किस topic को रखना और किस को हटाना है, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि पूरा syllabus मर्ज कर देंगे, तो फिर जो paper 200 नमबर का, वो 100 में कैसे पूछ सकते हैं आपसे, तो इन्होंने कुछ chapters को हटा दिया, यह देखो, मैं आपको बताना चाहता ह यह accounting standards तो पहले भी थे, यह सारे के सारे इन्होंने यहां से उठाए, चल भई, new course में ले गए, यह ESOPs का chapter हट गया, ESOPs, ESPP, इसको बोलते दें, share based payments, यह हट गया, buyback अभी रख लिया है इन्होंने, buyback है अभी, अच्छा जी, फिर amalgamation रख लिया, यह काट दिया, differential light वाला chapter काट दिया है इन्होंने, कई नजरी नहीं आया, amalgamation है अभी, liquidation हटा दिया, banking हटा दिया, NBFC हटा दिया, consolidation है अभी, क्यों, इस पे लगता है, AS21, और यह practical chapter भी है, और AS भी है, partnership हटा दिया, और अगर आप देखें, यह हमारा CA Inter का, यह हमारा group 2 का course है, यह हमारा group 2 का, advanced accounts का existing course है, इन्होंने AS तो एक भी नहीं छोड़ा, AS तो सारे ले लिए, इस में से एक buyback ले लिया, AS ले लिया, buyback ले लिया, और amalgamation ले लिया, और एक consolidation ले लिया, बाकी सब काड़ दिया, अभी एक बच्चा मिर से पूछ सकता है, कि जिंदल से इन्होंने इन्डेस फोलो करेगी, तो बच्चे एस पढ़ रहे हैं, इन्डेस कहां से लगा लेंगे, छोड़ दिया, बैंकिंग पे इन्डेस का compliance जल्दी शिरू होने वाला है, तो जहां-जहां इन्डेस का involvement है, वो हटाते जा रहे हैं, partnership, कहते है partnership तो आप foundation में पढ़ो सारे गा सार तो मैं जो बच्चे C.A.Foundation में पढ़ रहे होंगे, उनको ये classes free of cost दे दूगा, क्योंकि मेरे तो अब काम की है नहीं, तो मैं delete करूँगा नहीं, तो जिस बच्चे को partnership की classes देखने होंगी, मैं यहां से उसको free में, बिना किसी चार्ज के, उसको link दे दूगा, यहां से download कर के पढ़ लेया, PDF भी भेज़ दूगा, class भी भेज़ दूगा, जो जो chapter इसमें से हटे हैं, जैसे liquidation है, मैं देख लूँगा, अगर foundation में है तो foundation के बच्चे को free of cost प्रवाइट करा दूगा, तो second group में से एक तो AS लिए, एक buyback लिए, एक amalgamation लिए और एक consolidation, गिंती की 4 एक तो सारे AS ले लिए इन्होंने, ये company accounts का portion रख लिया, company accounts में क्या था, P&L है, balance sheet है, cash flow है, ये रख लिया, managerial remuneration नजर नहीं आ रहा मुझे, बाकि study mat खोल के पता लगेगा, कई बार company final account के अंदर, कोई managerial remuneration का एक छोड़ा सा concept हो सकता है, यहाँ पे detail में था, हो सकता है जो नया study mat आए, उसमें कोई concept हो, एक दो question हो, लेकिन detailed वाला तो मुझे नजर नहीं आया, pre-incorporation हटा दिया, खतम, फिर, ये bonus issue हटा दिया, मतलब एक तो AS रख लिये, और AS के साथ, एक इन्होंने क्या रख लिया, company final account रख लिया, बाकि, प्रेफरेंशिर का chapter नहीं है, debentures का नहीं है, investment का नहीं है, insurance claims का नहीं है, higher purchase का नहीं है, लेकिन, accounting standard 13 तो आपके slaves में है, और जो investment account है, इस पे लगते है, accounting standard 13 पढ़ना पड़ेगा, जब accounting standard पढ़ेंगे, तो practical question भी करने पढ़ेंगे, तो directly लग रहा है कि investment account हट गया, लेकिन AS के form में तो है, और अगर AS पढ़ेंगे, तो questions की practice आपको करनी पढ़ेगी, कहां से हट गया बताओ, तो एक तो AS ले लिए, final account ले लिया इन्होंने, investment account indirectly AS के form में आ गया, insurance claim हट गया, higher purchase हट गया, departmental हट गया, single entry हट गया, एक branch का chapter रख लिया, ये देखो आप, accounting standard सारे ले लि बाकि सब कार्ट कूट के मुझे लगते है foundation में ले गए होंगे, और मैं कहा रहा हूँ, कि अगर इसमें से जो portion foundation में चला गया है, मेरे पास तो classes recorded पढ़ी है, जिस दिन नया course implement हो गया, और old course के students ने हमारे इस course को subscribe करना बंद कर दिया, मैं वो classes CA foundation के students को sale नहीं करूँगा, free of cost को available करा दोंगा, कि आप पढ़ लो, कोई भी बच्चा all over India में foundation किसी से भी पढ़ रहा हो, कोई फरक नहीं पढ़ता, वो बच्ची के हम सेवा भाव से उसको दे देंगे, आप बच्चा कहरा जी, हमें ये बताओ जिंदल सर, मैं अभी-भी foundation clear करके आया हूँ, और मैं या new में हो वो दो common है, तो क्यों बेट करते हो, आपका AS 15, 23, 27 और 28 ये नए हैं, इनको side में कर दो, इनको मत शुरू करना अभी, लेगिन जो बाकी के AS है, वो पहले भी थे, अभी भी हैं, तो वो आप बढ़ना शुरू कर सकते हैं, क्लासी आप कहीं से भी ले, मैं आपको एक राय दे चुका हूँ, सिरफ उस टीचर से पढ़ें, जो फाइनल को बढ़ाता हूँ, क्योंकि अब जो paper में आएगा, AS में से, वो वो नहीं आएगा जब तक आता रहा है, ठीक, तो अब ये जो खेल है, ये हो गया है, skill level का, और आप से मांगा गया है, A&A, analytical और application दोनो ये मुझे थोड़ा सा चिंता का विशे है, कि क्या इंटर के बच्चे, accounting standard के level को match कर पाएंगे, क्या वो इतनी महिनत कर पाएंगे, और मैं आपको बता रहा हूँ, छोटा packet बड़ा धमाका, देखने में लग रहा है कि कुछ है तो है नहीं, हर बंदा कहेगा, मैं कह रहा आपके मजे हो गए, AS रह गए, AS रह गए, बाकी सब तो हट गया, अब उनको कैसे बोलूँ कि ये जो AS है, इसमें cash flow है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये लो जी, cash flow, 50 question है इसके अंदर, कहने को AS है, 50 question है, 11 classes है, अच्छा, फिर आप थोड़ा सा और नीचे चलते हैं, ये लो 29 और एक्स्ट्रम लागे, 50 question, 16 classes है, इसके उपर, उत्तिरी, ये लोजी, AS 21 Consolidation, Consolidation, Practical Chapter Consolidation का, 14 classes है, मेरी बात समझ रहे हो, अब तो इसमें associate और हो गया, joint venture और हो गया, ये सारी चीज़ें आप इसमें देख सकते हैं, मेरे कहने का मतला बेटे सिर्व ये है, कि अगर कोई student time waste नहीं करना जाता, तो वो अपनी accounting standard की पढ़ाई शुरू कर सकता है, AS आपके common है, अब एक बच्चे ने फिर मेरे से doubt पुछा, वाटस आपके, जिंदल सर, अगर मैं आप से classes ले लो, जिंदल सर, अगर मैं आप से classes ले लो, जिंदल सर, अगर मैं आप से class कोर्स आ गया, तो क्या आप हमसे दुबारा fees charge करेंगे, तो मैं जाते जाते एक message, CA Inter के सारे बच्चों को दे जाता हूं, कि जो student इस मन्त में, अब हमारी classes को subscribe करेंगे, क्योंकि foundation का result आ चुका है, जो बच्चे इस मन्त में हमसे classes subscribe करेंगे, और उनके paper नवेंबर 23 में हैं, free of cost replace करके दोंगा, with hard copy of material, किताबें भी free में, class भी free में, एक single पैसा, अगर आप से मेरी team charge करें, प्लीज मुझे WhatsApp करना, number मैं पहली class में दे दे देता हूं अपना, WhatsApp का, 100% free, November 23 के लिए, November 23 की बात हो रही है, मैं May 24 की बात नहीं कर रहा, May 24 में तो नया course आ रहा है, जिन बच में पेपर हैं, और वो पढ़ाई शुरू करना चाहते हैं, वो existing course में कर सकते हैं, यह जो replacement वाली बात मैं ने बोली है, तो जो बच्चे अभी foundation के result के बाद, जिन्होंने हम से classes खरी दी हैं, मैं उनकी बात कराऊं, Thank you very much, take care, bye-bye, God bless you, love you all. कि अराय कर दो लो कि वह